हाँ दोस्तों, Property Gurukul में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये एक ऐसा चैनल है जो आपको real estate ट्रेनिंग और प्रॉपर्टी में एक्सपर्ट एडवाइस देने के काम करता है। मैं हूं Rajwant Singh Mohali, real estate mentor, real estate coach, motivational speaker and real estate books का ऑथर। आज का जो टॉपिक मैंने बनाया real estate ट्रेनिंग, हम आपको पिंजरे के नहीं जंगल के शेर बनाते हैं। जो हमारे पास लोग आ रहे हैं, ट्रेनिंग लेने के लिए आते हैं, वो लोगों का सेटिस्फेक्शन लेवल यहाँ से यहाँ हो जाता है या उनका जो कॉन्फिडेंस लेवल है यहाँ से यहाँ हो जाता है। वो इसका कारण क्या है कि हम जो भी ट्रेनिंग प्रोग्राम में हम देते हैं वो बहुत ही प्रैक्टिकल रूप का होता है, क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी में 28 साल से भी ज़्यादा real estate में दिए हैं और जो मैंने सीखा, जो मैंने कमाया, जो मैंने गंवाया, मैंने कमाया कैसे, मैंने गंवाया कैसे, हर चीज़ बताने की कोशिश करते हैं। सो, दोस्तों, ये ट्रेनिंग के रिलेटेड वीडियो नहीं है, इसमें तो मैंने आगे तो आपके लिए कोई मैसेज भी है। तो हम ये कहते हैं कि आप भी यदि काम करना चाहते हो तो जंगल के शेर की तरह काम करो, ना कि ऐसे हो कि पिंजरे का शेर हो जिसको सिर्फ उसके पिंजरे में मीट डाल दिया जाता है और वो पिंजरे में मीट खा के सो जाता है। उसकी जो अपनी ज़िंदगी की कला है, ज़िंदगी की कार्यशैली है, वो उससे मतलब अलग हो जाता है। तो वो यदि कल को उसको जंगल में छोड़ दिया जाए तो वो बन, वो शेर जो है वो अपना शिकार करके नहीं खा सकता। सर्कस के शेरों को जब जंगल में छोड़ा गया तो वो हिरन का शिकार नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि वो हिरन के रोज दौड़ने की प्रैक्टिस थी और शेर पिंजरे में बैठा बैठा उसकी टांगों में खून उतरा है या कुछ हो गया, टांगे ही काम नहीं करी। हुआ क्या, उनको जंगल के कुत्ते नोच नोच के खा गए शेरों को। तो ये आपने देखना है कि हमने जंगल के शेर बनना है, पिंजरे के शेर नहीं बनना। हम आपको मछली पकड़नी सिखाते हैं, मछली पकड़नी सिखाते हैं, मछली ला के नहीं देते, क्योंकि यदि आपको मछली पकड़नी आ जाएगी तो आपका रोजगार चल जाएगा। जो भी गवर्नमेंट की स्कीमें हैं, कोई ब्लू कार्ड आ गया, कोई ये आ गया, उसमें ये लोग हमें फ्री कर रहे हैं। गवर्नमेंट की नीति सही नहीं है, हमें बिल्कुल वो फ्री कर रहे हैं। हमें जो मेहनत करने की आदत है उससे अलग किया जा रहा है। हमने मेहनत करनी है, जितनी भी हम मेहनत कर सकते हैं उस मेहनत करके हमने आगे बढ़ना है अपनी ज़िंदगी को। यदि हम कहीं रुक जाएंगे, टिक जाएंगे तो आगे कैसे बढ़ेंगे। यदि हम हम अपने बच्चों का होमवर्क करके देते हैं, उनके कोई और प्रोजेक्ट हम आप बना के देते हैं, तो बच्चों की मेंटल डेवलपमेंट कैसे होगी? बच्चे कल को कैसे कम्पीट करेंगे जब उनको कंपटीशन के सामने बैठना पड़ेगा? तो बच्चों में कॉन्फिडेंस लेवल कहाँ से आएगा? हम खुद ही अपने बच्चों को पिंजरे का शेर बना रहे हैं।
हम आप खुद ही अपने बच्चों को जो पिंजरे का शेर बनाने के साथ साथ उनको सब मछली पकड़ के वहीं देते हैं कि ये यहीं बैठ के खा ले तू। वो भाई उनको ज़िंदगी का अभ्यास होने दो। जितना ज़िंदगी का उनको अभ्यास होगा उतना ही वो बेस्ट परफॉर्म करेंगे ज़िंदगी में और बेटर बन जाएंगे। उनकी लाइफ बेटर तभी बनेगी यदि वो अपनी ज़िंदगी में पूरी भाग दौड़ करेंगे, पूरा मतलब उनके साथ जो नेगेटिव पॉजिटिव बातें उसके सामने आएंगी उनको फेस करेंगे, सामने वाले बंदे की बात का जवाब देंगे। यदि सारा काम हमने ही उनको करके देना है तो बच्चों की मेंटल ग्रोथ नहीं होगी। इस वीडियो के जरिए मैं यही कहना चाहता हूँ कि यदि आप अपने बच्चों को या अपने शिष्यों को, जो यदि मैं ट्रेनर हूँ तो मैं यही कहना चाहता हूँ, यदि मेरे पास जो पढ़ने के लिए आते हैं, मेरे पास सीखने के लिए आते हैं, यदि मैं उनको हर एंगल से नहीं समझाऊंगा, मतलब ये उनको बताना पड़ेगा कि कौन से तालाब में मछली मिलती है और वो तालाब का रास्ता कैसे है, किस किस जंगल में से होके जाता है, कहाँ कहाँ जाके आप फंस सकते हो। यदि आपको पता है और कहाँ कहाँ कौन सी मौसम में मछली ज़्यादा मिल सकती है, कौन सी मौसम में मछली कम मिलती है, यदि ये आपको नॉलेज हो जाएगी तो आपको कल को आने वाले टाइम में मेरी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं दोस्तों यही कहना चाहता हूँ कि भाई यदि आपने कोई काम करना है तो आप अपने दम पे करो, हम तो सिर्फ आपको रास्ता दिखा सकते हैं। आपने फिल्म देखने जाना है तो फिल्म देखने के लिए जो बंदा बैटरी लेके घूम रहा है वो सिर्फ आपको सीट तक पहुंचा सकता है, फिल्म तो खुद ही देखनी पड़ेगी। फिल्म के बारे में आपका दिमाग लगा के आपका उसके बारे में विचार बनाने पड़ेंगे कि फिल्म अच्छी है या नहीं अच्छी। सिंपल बातें यही हैं और मेरा ख्याल इसमें कोई बड़ी बात भी नहीं थी इस वीडियो में। तो मैं यही आपको कहना चाहता हूँ कि आपने real estate ट्रेनिंग लेनी है या ज़िंदगी में कोई और भी ट्रेनिंग लेनी है तो वो दिल से लो, काम सीखो। काम सीखना ज़रूरी है। मैं बैंक में काम करता था तो मेरे को मेरे जो सीनियर थे वो कहते थे काम सीख लो, करो या ना करो वो बाद की बात है। यदि आपको काम आता होगा तो डेफिनेटली डेफिनेटली आपके अंदर कॉन्फिडेंस लेवल आ जाता है और जब आपके अंदर कॉन्फिडेंस लेवल आ जाता है तो सामने वाला बंदा आपको मूर्ख नहीं बना सकता। आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर और चर्चा करना इसके ऊपर, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा दो। कोई सवाल हो कमेंट बॉक्स में, कोई नए टॉपिक पर वीडियो चाहिए वो भी कमेंट बॉक्स में। मिलता हूँ बहुत जल्द एक नए टॉपिक के साथ। इस तरीके की ट्रेनिंग आप लेते रहो। आपने जंगल के शेर बनना है, पिंजरे के शेर नहीं बनना। बाज बनना है, वो बाज जिसको हवा में कितनी वो आसमान पे उड़ता है, लेकिन यदि हम उसको पाल लें, अपने पिंजरे में रखना शुरू कर दें तो वो उड़ना भूल जाएगा, जो आसमान का रोमांच है वो नहीं ले पाएगा। सो दोस्तों मिलता हूँ जल्दी एक नए टॉपिक के साथ। पढ़ते रहो, सीखते रहो, पढ़ते रहो और आगे बढ़ते रहो। बढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया।